अस्सलाम वालेकुम children, how are you all? Hope you are all fine and doing very well. तो बच्चों, आज की क्लास में हम डिस्कस करने जा रहे हैं arrangement of particles in matter. ठीक है, पिछली क्लास में हमने मैटर के बारे में डिस्कस किया, उसकी क्लासिफिकेशन की on the basis of their physical properties. अब हम डिस्कस करेंगे कि particles की अरेंजमेंट क्या होती है मैटर के अंदर। ठीक है, आप समझ रहे हैं कि पार्टिकल जो है वो मैटर की तीनों फॉर्म्स में किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट होता है। फर्स्ट ऑफ ऑल डिस्कस करेंगे arrangement of particles in solid. सबसे पहले हम particles को डिस्कस करेंगे कि सॉलिड में जो पार्टिकल होते हैं वो किस तरह से होते हैं, वो किस तरह से नज़र आते हैं, वो मूव करते हैं, वो मूव नहीं करते, उनकी क्या खासियत होती है, उनकी क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं पिक्चर में आपको नज़र आ रहा होगा कि जो सॉलिड में particles होते हैं वो क्लोजली पैक होते हैं, एक दूसरे के साथ जुड़े हुए होते हैं। ठीक है, वो मूव नहीं करते, वो वाइब्रेट तो करते हैं, आप सॉलिड को टच करें, ठीक है, वो थोड़ा वाइब्रेट करेगा लेकिन वो मूव नहीं करेगा। तो particles in the solid are closely pack to each other. ठीक है, वो एक दूसरे के साथ क्लोजली पैक होते हैं। उनकी जो फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन होती हैं, ठीक है, वो बहुत स्ट्रॉन्ग होती हैं। फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन मतलब वो वाली फोर्स, वो वाली कुव्वत जिसने पार्टिकल को एक दूसरे के साथ जोड़े रखा है। ठीक है, अब पार्टिकल जो होते हैं सॉलिड में, आप उनको प्रेस कर दें, आप उनकी शेप चेंज नहीं कर सकते। सपोज़ मैं आपको एक एग्जांपल दूंगी, I have a wooden rod, मेरे पास एक वुडन ब्लॉक है, अगर मैं इसको प्रेस भी करूंगी तो इसकी शेप चेंज नहीं हो रही। इसी तरह से आप स्टील की कोई चीज़ ले लें, आप अपने टेबल को ले लें, चेयर को ले लें, आप जितना भी प्रेस कर लें, they will not change their position. ठीक है, अनटिल अनलेस आप कंडीशन जो है वो वर्स कर दें, फिर तो डेफिनेटली चेंज हो ही जाएगा। बट सॉलिड की ये खासियत होती है कि वो अपनी शेप चेंज नहीं करते थे ऑन नॉर्मल प्रेसिंग। अगर आप उसको प्रेस करेंगे तो उसकी जो शेप है वो सेम रहती है। उसके बाद मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जो particles होते हैं सॉलिड में, दे वाइब्रेट, मतलब वो अपनी जगह से ऐसे ऐसे थोड़ा सा थोड़ा सा जो है मूव फॉरवर्ड और बैक फॉरवर्ड जो है वो करेंगे, वो आगे पीछे मूव तो करेंगे लेकिन वो अपनी जगह चेंज नहीं करेंगे। ठीक है जी। उसके बाद आ जाते हैं arrangement of particle in liquid के अंदर कि पार्टिकल जो होते हैं वो liquid में किस तरह से अरेंज होते हैं, क्या उनकी पोजीशन होती है, वो मूव किस तरह से करते हैं, फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन उनमें कैसी होती हैं। तो बच्चों, जैसे आपको नज़र आ रहा होगा, इसमें कंपैरिजन भी आप देख सकते हैं कि जो सॉलिड के पार्टिकल हैं वो बहुत क्लोजली शो किए हुए हैं, जबकि जो liquid के पार्टिकल हैं उनमें थोड़े थोड़े गैप्स हैं। वो गैप्स क्यों हैं? जो liquid के अंदर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन होती हैं वो वीक होती हैं एज़ कंपेयर टू सॉलिड।
जो liquid के पार्टिकल होते हैं वो मूव करते हैं, वो एक दूसरे से कोलाइड करते हैं। कोलाइड का मतलब होता है टकराना। लाइक अगर कोई चीज़ मूव करेगी तो डेफिनेटली वो एक दूसरे से टकराएगी भी। इसी तरह से मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल देती हूँ। जैसे हमने पिछली क्लास में सीखा कि जो liqued होता है उसका वॉल्यूम तो सेम रहता है बट उसकी शेप सेम नहीं रहती। मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल दूंगी जिससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा। जैसे मेरे पास एक प्लास्टिक बैग है, ठीक है, मैं अगर इसमें ये सॉलिड बुक, ठीक है, ये इसमें डाल दूंगी तो इसकी शेप चेंज नहीं हो रही, कोई चेंज नहीं आ रहा। बेशक मैं इसको प्रेस करूं, बेशक मैं इसको मूव कराऊं, इसमें कोई फ़र्क नहीं आ रहा। क्यों? Because it has definite shape and definite volume. अगर मैं इस प्लास्टिक बैग के अंदर एक होल भी कर दूंगी, सुराख भी कर दूंगी, तब भी इस सॉलिड को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा उस सुराख से। लेकिन अब आप अपने जहन में सोचें कि अगर इसी प्लास्टिक बैग के अंदर मैं certain quantity of water add कर दूं, ठीक है, इस प्लास्टिक बैग के अंदर मैं वाटर ऐड कर दूं और इसके नीचे एक होल कर दूं, तो आप देखेंगे कि जो सारा का सारा liqued होगा वो उस होल से नीचे चला जाएगा। It means liquid का वॉल्यूम तो सेम रहता है लेकिन आप उसकी शेप अपने लिहाज से चेंज कर सकते हैं, ठीक है। जैसे हमने सीखा था कि अगर liqued को जग में डाल दें, ग्लास में डाल दें, कप में डाल दें, भले किसी भी कंटेनर में डाल दें, वो अपनी शेप उस कंटेनर के हिसाब से सेट कर लेता है, मतलब उसकी शेप को इख्तियार कर लेता है। तो बच्चों होपफुली आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि जो particles होते हैं वो liqued में कैसे होते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे arrangement of particle in gases. तो बच्चों जो gas के पार्टिकल होते हैं ये तो सबसे ज़्यादा आज़ाद particles होते हैं। आज़ाद इसलिए कह रही हूँ कि इनमें जो फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन होती हैं वो बहुत वीक होती हैं as compare to liquid and solids. जो gas के particles होते हैं उनमें फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन इतनी वीक होती हैं कि वो अपने पार्टिकल को खुला छोड़ देती है, आज़ाद कर देती है कि वो जहाँ चाहे वो मूव कर सकें। जैसे मैंने आपको पिछली क्लास में एक एग्जांपल दी थी, अगर आप लोग रूम के एक कॉर्नर में खड़े होकर अपने ऊपर परफ्यूम स्प्रे करते हैं तो कोई दूसरा बंदा रूम के दूसरे कॉर्नर में खड़ा हुआ है तो वो उसकी स्मेल को, उसकी फ्रेगरेंस को फील कर सकता है। वो इस वजह से कि जो gas के particles होते हैं उनमें बिल्कुल जो फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन इतनी वीक होती हैं, ना होने के बराबर होती हैं कि वो फ्रीली मूव करके जो पूरा का पूरा अवेलेबल स्पेस होती है वहाँ वो मूव कर जाते हैं, ठीक है। gas के जो particles होते हैं उनमें जो गैप्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं, बट अब एक जो प्रॉपर्टी इसकी है वो ये है कि हम gases को प्रेस कर सकते हैं। जैसे आप एक बैलून के अंदर हवा बने तो आप उसको प्रेस कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि इसमें गैप्स होते हैं, ठीक है, जिस चीज़ में गैप होगा आप उसको ईजिली प्रेस कर सकते हो, लेकिन जिसमें गैप ही नहीं है, जिसके पार्टिकल ऑलरेडी क्लोजली पैक हैं, आप उसको प्रेस नहीं कर सकते, ठीक है। तो बच्चों आज की क्लास में हमने डिस्कस किया arrangement of particle gas में कैसी होती है, सॉलिड में कैसी होती है, liqued में कैसी होती है। उम्मीद करती हूँ आज का लेसन आपको समझ आया होगा। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।